नमस्कार दोस्तों, मैं Anil, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel Guruji study adda में। आज हम DElEd B.Ed semester UPTET CTET में पूछे जाने वाले अति महत्वपूर्ण प्रश्न सभी बालकों के लिए Samaveshi Shiksha का लाभ, advantage of inclusive education for all children के बारे में अध्ययन करेंगे, जिसमें पहला पॉइंट है आपके सामने वैयक्तिक विभिन्नताओं के फलस्वरूप Samaveshi Shiksha. बालकों में वैयक्तिक विभिन्नताएं इस सीमा तक होती है जिसमें अधिकांश विशिष्ट बालक पूर्ण रूपेण से विचलित हो जाती हैं। इन्हें सामान्य बालकों की श्रेणी में रखकर शिक्षा देना कठिन होता है। सामान्य शिक्षण पद्धतियों तथा शिक्षा व्यवस्था से इन्हें लाभ प्राप्त नहीं हो पाता है। नेत्रहीन बालक सामान्य कक्षाओं में लिख पढ़ नहीं सकते क्योंकि यह देखने में अक्षम होते हैं। इसके लिए अलग विशेष शिक्षा की आवश्यकता होती है। इसी प्रकार प्रतिभाशाली बालक तथा मंदबुद्धि बालक सामान्य कक्षाओं से लाभान्वित नहीं हो पाते हैं, जिन जिसके इन बालकों के लिए विशेष शिक्षा की व्यवस्था की जाती है। अब देखिए दोस्तों, आगे आपके सामने पहला पॉइंट है वैयक्तिक विभिन्नताओं के फलस्वरूप शिक्षा, Samaveshi Shiksha. देखिए दोस्तों, Samaveshi Shiksha के अध्ययन के अंतर्गत आपको सामान्य बालक, विशिष्ट बालक और कुछ कम अपंग अपाहिज बालक जो होते हैं सबको एक साथ एक ही कक्षा में बैठाकर एक ही शिक्षक के द्वारा शिक्षा दी जाती है। जो कि दोस्तों यह वैयक्तिक विभिन्नता, क्योंकि प्रत्येक बच्चा विभिन्न होता है, प्रत्येक बच्चा शारीरिक मानसिक रूप से एक दूसरे बच्चे से भिन्न होता है और प्रत्येक बच्चा विशिष्ट होता है। लेकिन दोस्तों Samaveshi Shiksha में यह लाभ होता है कि सभी बालक एक साथ शिक्षा ग्रहण करते हैं, जिसमें किसी बालक के मन में यह हीन भावना उत्पन्न नहीं होती है कि वह अन्य बालकों के समान अलग है। लेकिन दोस्तों Samaveshi Shiksha के बाद भी यदि हम बात करें विशिष्ट शिक्षा की, तो यह भी गलत नहीं है कि विशिष्ट शिक्षा विशिष्ट बच्चों के लिए होती है। जैसे कि कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो पूर्ण रूप से पूरी तरह से अंधे होते हैं, तो ऐसे बालकों को विशेष शिक्षा विशिष्ट शिक्षा देनी चाहिए, क्योंकि दोस्तों जब जो बच्चे पूरी तरह से देख नहीं पाते उनको सामान्य कक्षा में पढ़ाना संभव नहीं होता है, उनको ब्रेल लिपि की सहायता से पढ़ाना ठीक होता है। और दोस्तों वहीं पर कुछ कुछ प्रतिभाशाली बालक होते हैं जिनको Samaveshi Shiksha में पढ़ाने से दोस्तों ये पीछे चले जाते हैं, क्योंकि इनकी जो बुद्धि होती है, आईक्यू लेवल बहुत तेज होता है, तो यह किसी भी कार्य को आसानी से सीख लेते हैं। तो इनकी प्रतिस्पर्धा को और तेज बढ़ाने के लिए विशिष्ट विशिष्ट शिक्षा की आवश्यकता पड़ती है दोस्तों, जो कि यह एक विशेष आवश्यकता होती है। लेकिन दोस्तों Samaveshi Shiksha यह करती है कि सभी बालक को एक ही विद्यालय में एक ही शिक्षक के द्वारा पढ़ाया जाए, ताकि कोई भी बालक एक दूसरे से भिन्नता प्रकट न करे, एक दूसरे के प्रति हीन भावना न रखे।
अब देखिए दोस्तों, दूसरा पॉइंट है, हम बात करें Samaveshi Shiksha की, तो अधिकतम विकास के लिए Samaveshi Shiksha क्यों जरूरी है। जनतंत्र में विशिष्ट बालकों के लिए शिक्षा इसलिए आवश्यक होती है कि इन बालकों का अधिक से अधिक विकास हो, हो सके, ताकि उनमें निहित क्षमताएं प्रस्फुटित हो सके, जिससे कि भविष्य में अच्छे प्रौढ़ बनकर समाज तथा देश को लाभ पहुंचा सके तथा वे सबको साथ मिलकर कार्य कर सकें। देखिए दोस्तों, अधिकतम विकास की बात करें तो Samaveshi Shiksha में यह जनतंत्र व्यवस्था में यह चाहिए कि विशिष्ट बालकों के लिए शिक्षा इसलिए आवश्यक होती है दोस्तों, क्योंकि यह समावेशी जो शिक्षा होती है सबके लिए आवश्यक होती है, क्योंकि जब वह सब बालक, सभी बालक पढ़ेंगे तो सबका विकास होगा और वे समाज में चलकर आगे बढ़ेंगे और वे अच्छे नागरिक बनेंगे। दोस्तों अगला पॉइंट है आपके सामने, समायोजन समस्या को दूर करने के लिए Samaveshi Shiksha. प्रत्येक विशिष्ट बालकों में कुसमायोजिता सम्मिलित होती है। इस कुसमायोजन को दूर करने के लिए विशेष शिक्षा की आवश्यकता होती है, क्योंकि परिवार तथा समाज के द्वारा बालक द्वारा इनका तिरस्कृत होता है। इस, इसके लिए विशिष्ट शिक्षा की व्यवस्था करके इन कमियों को दूर किया जा सकता है। देखिए दोस्तों, एक बहुत सारे बालक ऐसे होते हैं जो समाज में समायोजन नहीं कर पाते हैं। ऐसे बालकों को समायोजन करने के लिए Samaveshi Shiksha उपयुक्त होती है, क्योंकि दोस्तों Samaveshi Shiksha के अंतर्गत सभी बालक एक साथ पढ़ते हैं, तो उनके जो उस बालक के मन में जो कुसमायोजित बालक होते हैं, जो हीन भावना से ग्रसित होते हैं, जब उनको एक समान दृष्टि से देखा जाता है तो वे अपने को महत्वपूर्ण समझते हैं और अपनी जो गलतियां करते हैं, जो अवैधानिक कृत्य करते हैं, उसको धीरे धीरे वह दूर करते हैं और उसे दूर करने का प्रयास करते हैं, अपनी कमियों को वह दूर करते हैं। अब दोस्तों चौथा पॉइंट है आपके सामने, कुंठा एवं ग्रंथियों को समाप्त करने के लिए Samaveshi Shiksha. देखिए दोस्तों, इसके सामने है मंद बुद्धि तथा पिछड़े बालक सामान्य कक्षाओं में बार बार असफल होने के फलस्वरूप ग्रंथियों से युक्त हो जाते हैं, जिससे कुंठा की मात्रा अधिक हो जाती है, जिसके फलस्वरूप उनका विकास अवरुद्ध होने लगता है। इसके लिए इस मुक्ति पाने के लिए विशिष्ट शिक्षा की आवश्यकता होती है। देखिए दोस्तों, Samaveshi Shiksha में कुछ बालक समायोजित होने के लिए कुंठा एवं ग्रंथियों को ग्रंथियों का शिकार हो जाते हैं। मतलब दोस्तों कुछ बालक ऐसे होते हैं जब वे घर से अधिकतर डांटे जाते हैं कि तुम नहीं कर सकते हैं, तुम नहीं सीख सकते हो, तुम पढ़ाई नहीं कर सकते हो, तुम बेकार हो, तुम फेल हो जाओगे, तुम असफल हो, तुम कुछ नहीं कर पाओगे। तो ऐसे जो बालक होते हैं वे कुंठा का शिकार हो जाते हैं। जब दोस्तों वे कुंठा का शिकार हो जाते हैं, जब ऐसे सुनते सुनते उनके मन में यह भावना उत्पन्न हो जाती है कि हम सचमुच ऐसा कुछ नहीं कर सकते, तो उनके ग्रंथियों में विकार उत्पन्न हो जाता है।
और वे कुंठा का शिकार हो जाते हैं। तो दोस्तों इसी कुंठा को दूर करने के लिए, इसी कुंठा को समाप्त करने के लिए Samaveshi Shiksha उपयुक्त होती है, जिसमें विशिष्ट शिक्षा मुख्य भूमिका निभाती है। Samaveshi Shiksha के माध्यम से ही कुंठित कुंठित ग्रस्त बालक होते हैं उनके कुंठा को दूर किया जाता है। अब देखिए दोस्तों अगला पॉइंट है आपके सामने विशिष्ट बालकों की समस्याओं को समझने के लिए Samaveshi Shiksha. यदि दोस्तों विशिष्ट बालकों की समस्याओं को समझने के लिए Samaveshi Shiksha की बात करें तो अभिभावकों, शिक्षकों तथा शिक्षक प्रबंधक विशिष्ट बालकों की समस्याओं को अच्छी तरह से समझकर विशेष शिक्षा की व्यवस्था करनी चाहिए जिससे उन्हें लाभ प्राप्त हो। देखिए दोस्तों बहुत सारे बालक ऐसे होते हैं जो विशिष्ट बालक होते हैं और विशिष्ट समस्याओं से घिरे होते हैं। ऐसे समस्याओं को दूर करने के लिए चाहिए कि अभिभावक का साथ मिले, शिक्षकों का साथ मिले और जो शिक्षक प्रबंधन मैनेजमेंट होता है उनका उनका साथ मिले और उनकी कठिनाइयों को दूर किया जाए। अब देखिए दोस्तों अंतिम पॉइंट है आपके सामने छठवां, समस्यात्मक बालक बनने से रोकने के लिए Samaveshi Shiksha. यदि विशिष्ट बालकों के लिए विशेष शिक्षा के लिए शिक्षण विधियों, पाठ्यक्रम एवं शिक्षक शिक्षकों की उचित व्यवस्था नहीं की जाती तो वह समस्यात्मक बालक बन जाते हैं। इसे दूर करने के लिए विशिष्ट शिक्षा की उचित व्यवस्था उपलब्ध कराई जाती है। देखिए दोस्तों बहुत सारे बालक ऐसे होते हैं जो समस्यात्मक बालक बनते हैं, तो ऐसे बालकों को समस्यात्मक बालक बनने से रोकने के लिए दोस्तों उचित शिक्षण विधि, उचित पाठ्यक्रम और उचित शिक्षकों की नियुक्ति की जानी चाहिए ताकि वह बालक की रुचि, क्षमता, योग्यता को समझकर, उनकी समस्याओं को समझकर उनका उत्तर वह प्रदान करते रहे और उससे बालकों को कुंठाग्रसित होने से बचाया जाए, समस्यात्मक बालक बनने से बचाया जा सके। तो दोस्तों video को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और अपने हर एक ग्रुप में शेयर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं सब्सक्राइब कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।